उत्तर प्रदेश में हुए ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश की उच्च शिक्षा में चल रही प्रगति को लेकर काफ़ी तारीफ की है। साथ ही आगरा कॉलेज के प्राचार्य प्रोफेसर अनुराग शुक्ला का कहना है कि सरकारी महाविद्यालय में भी निजी क्षेत्रों का इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, जिससे वर्षों पुरानी धरोहरों को संभाल कर रखा जाए।
उत्तर प्रदेश में भी हाल ही जो है इन्वेस्टमेंट समिट का आयोजन किया गया, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उसका उद्घाटन किया और लाखों करोड़ों की इसमें इन्वेस्टमेंट होने की उम्मीद है इंडस्ट्री क्षेत्र में। हमारे साथ आगरा कॉलेज के प्राचार्य हमारे साथ मौजूद हैं। पहले सर आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर हम देखते हैं कि हमेशा जो इन्वेस्टमेंट होता है वो सिर्फ इंडस्ट्री में होता है, तो क्या सर शिक्षा के क्षेत्र में भी सर ये चीज़ होनी चाहिए सर?
निश्चित रूप से शिक्षा के क्षेत्र में भी इन्वेस्ट होना चाहिए, क्योंकि एक तो हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने शिक्षा के जगत को उन्नत बनाएँ। दूसरी चीज़, सारे कार्य केवल सरकार के ही माध्यम से नहीं हो सकते हैं, इसमें इंडस्ट्रियलिस्ट को आगे आना ही पड़ेगा, क्योंकि उद्योगों के उन्नतिकरण के लिए रिसर्च और डेवलपमेंट फील्ड पर जब तक अच्छा इन्वेस्टमेंट नहीं होगा तब तक शिक्षा जगत अपनी पूर्ण ऊंचाई को नहीं छुएगा।
नहीं, सही बात सर। साथ में सर जो उच्च जो शिक्षा है, जिस क्षेत्र से आप लोग आते हैं सर, उस शिक्षा में सर वहाँ से ही बच्चे का भविष्य बनना शुरू होता है, वो किस इंडस्ट्री में जाएगा, आगे क्या करेगा, कैसे उसे रोजगार मिलेगा, तो उसके लिए सर क्या आगे की रणनीति होती है सर उसके लिए?
वास्तव में शिक्षा का दो आ, दो तरह की शिक्षा है। एक तो सामान्य ज्ञान की शिक्षा है, क्लासिकल सब्जेक्ट्स की शिक्षा है जो पहले से चले आ रहे हैं, लैंग्वेज है, लिटरेचर है, क्लासिकल साइंस है। दूसरी आज की जो आधुनिक शिक्षा है, जो उसकी जो अपेक्षा है वो ये है कि वो रोजगार परक भी बने।
रोक शुक्ला जी बात करेंगे कि दो दिन का ये जो सम्मेलन हुआ उसमें जो है प्रधानमंत्री ने जो उच्च शिक्षा की बहुत तारीफ़ें की कि यूपी का जो स्तर है बहुत ही ऊंचा है और उसको और कैसे उठाया जाए उस पर भी उसने चर्चा की सर।
हाँ बिल्कुल, प्रधानमंत्री जी ने इसकी तारीफ़ भी की है और वास्तव में उत्तर प्रदेश की उच्च शिक्षा गुणवत्ता परक है और इसका पर, इसका आप प्रत्यक्ष उदाहरण यही देख सकते हैं कि पूरे भारत में आप प्रशासनिक क्षेत्रों में, मेडिकल क्षेत्र में और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में इस उत्तर भारत और उसमें विशेष रूप से उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली को इंक्लूड करते हुए यहाँ के छात्रों का बहुत बड़ा योगदान है।
सर हमने देखा जब भी इस तरह की समिट होती है, इन्वेस्टमेंट समिट होती है, वो सिर्फ इंडस्ट्री के लिए होती है, शिक्षण संस्थानों के लिए नहीं होती। क्योंकि जो हम अगर आगरा कॉलेज की बात करें सर, 200 साल अपना ये पूरा करने जा रहा है, तो सर आपके पास इतना बड़ा स्पेस है, बिल्डिंगें बहुत पुरानी है, तो ऐसे मतलब मॉडर्न टेक्नोलॉजी यहाँ पर आनी चाहिए। आप लगातार उसमें अपडेट भी कर रहे हैं हमसे, आप, आप, हमने देखा है कि आप जब से आगरा कॉलेज में आए लगातार टेक्नोलॉजी का सहारा ले रहे हैं, अपने वेब कैमरे यहाँ पर लगवाए हैं, इंटरनेट क्लासेस यहाँ पर शुरू की गई हैं, तो सर इस क्षेत्र में क्यों नहीं सर वंचित क्यों नहीं आता है इन्वेस्टमेंट देखा जाए तो सर?
अभी मैं आपकी बात मान सकता हूँ कि अभी शिक्षा का क्षेत्र इन्वेस्टमेंट से वंचित है। यद्यपि डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अब आ भी रहा है, क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी काफ़ी खुली हैं और साथ ही साथ इंडस्ट्रियलिस्ट भी इस क्षेत्र में आ रहा है। लेकिन आपने एक तथ्य जो उकेरा है कि 200 वर्षों का जैसे ये महाविद्यालय है, इसी तरह से भारत में बहुत सारे हमारे पुराने शैक्षणिक संस्थान हैं। इन इन शैक्षणिक संस्थानों में भी लोगों का इन्वेस्टमेंट आना चाहिए। केवल नए विश्वविद्यालय खुले, केवल नए महाविद्यालय खुले, वही उतना पर्याप्त नहीं है। जो हमारी पुरानी धरोहर है, उन धरोहर को भी हमें और अधिक संवारना और संवाचना पड़ेगा।
सर सर अभी कुछ टाइम पहले एग्रीकल्चर के लिए भी बात हो रही थी, आगरा को एग्रीकल्चर भी कोर्स शुरू करने वाला है, तो सर उसके लिए कोई ज़मीन या कुछ इस तरह की कभी कुछ हो पाया क्या?
अभी उस दिशा में हमारी योजना मात्र ही हो पाई है, अभी हम आगे नहीं बढ़ पाए हैं। मेट्रो प्रोजेक्ट हमारे यहाँ चल रहा है, जिसमें आगरा कॉलेज की भी कुछ भूमि मेट्रो ने अधिग्रहित किया है। उसके कंपेंसेशन के आधार पर हमने प्रबंध समिति को भी यह अवगत कराया है कि हमारी इच्छा है कि हमारे पास फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर नहीं है, तो यदि हमारा यह सपना साकार होता है तो हम आसपास के क्षेत्र में कृषि योग्य भूमि, फार्म हाउस लेकर के और एग्रीकल्चर फैकल्टी को डेवलप करने की पूरी कोशिश करेंगे।
अनुराग जी ने बिल्कुल सही कहा, जिस तरह जो है समाज में बदलाव लाया जाता है तो एक छात्री है जो इस तरह के बदलाव लेके आता है और वो इतने बदलाव करके लाता है कि बहुत सारी चीज़ों को अपने साथ लेके चलता है। अमित अग्रवाल जी हमारे साथ में। अमित जी बताएँ, जो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट हुई है उससे क्या लगता है आपको जो कि शिक्षा के क्षेत्र में क्यों नहीं हो पाता है ये जो इन्वेस्टमेंट?
नहीं देखिए जो अभी यूपी में लखनऊ में जो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट हुई है, निश्चित रूप से इसका जो फ़ायदा है पूरे उत्तर प्रदेश के जो विविध क्षेत्र हैं, चाहे वो इंडस्ट्री के क्षेत्र हों, एजुकेशन का क्षेत्र हो, मेडिकल का क्षेत्र हो, सभी क्षेत्रों में इसका लाभ मिलेगा। क्योंकि जब नई इंडस्ट्री लगती है तो नई प्रकार की टेक्निक की भी ज़रूरत होती है और फिर उसमें जो है नई टेक्निक से पढ़े हुए विद्यार्थियों की भी ज़रूरत होती है, नए स्किल्स की भी ज़रूरत होती है। तो मेरा मानना है कि जब ये इस प्रकार के इन्वेस्टर्स यहाँ पे अपना इन्वेस्ट करेंगे, नई इंडस्ट्री खड़ी करेंगे, तो उसमें एजुकेशन को भी बढ़ावा मिलेगा।
आगरा कॉलेज के प्रचार और, और अमित अग्रवाल जी ने बिल्कुल सही कहा कि जिस तरह इन्वेस्टमेंट हो रहा है शिक्षा के क्षेत्र में भी उसको बढ़ावा मिलना चाहिए। साथ में जो प्रचार जी ने बिल्कुल सही कहा कि मैं जो पुरानी जो धरोहर है, जो 200 साल की जो विरासत है, इसको मतलब सजाने की बहुत ज़रूरत है। ऐसे पता नहीं न जाने हमारे देश में कितने सारे विश्वविद्यालय और कॉलेज हैं, इन सब में अगर लोग थोड़ा थोड़ा भी अगर समिट में के माध्यम से कुछ मदद करेंगे या फिर कुछ इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इन सब चीज़ों को और बेहतर तरीके से सुधारा जा सकता है। कैमरा राहुल के साथ लक्ष्मीराज सिंह, Sea News Agra.